नमस्कार, मेरा नाम निखिल तिवारी है Divine Music School से। आशा करता हूँ आपकी होली अच्छी रही होगी। आज हम जो टॉपिक करेंगे, जो हमने पहले किए थे, आपको याद होगा, सा रे गा मा मा गा रे सा, जो मध्यम सुर थे, और नी धा पा, ये आपके मंद्र सुर थे, लोअर नोट। इनके नीचे डॉट होता है, नी के नीचे डॉट होगा, धा के नीचे डॉट होगा, पा के नीचे डॉट होगा। इसको कहते हैं मंद्र सुर। इसी को जब हम फूक तेज मार देते हैं तो ये मध्यम हो जाते हैं। और ये जो मध्यम सुर हमारे हैं सा रे गा मा विदाउट डॉट, इसी को जब हम तो तेज़ फूक मारते हैं, मतलब पतली फूक मारेंगे तो हाई नोट हो जाएंगे। अभी हम उसमें नहीं जाएंगे क्योंकि हम अभी इनको कंबाइन करना सीख रहे हैं, ये आगे के टॉपिक में आएगा। और बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं आप सा से क्यों नहीं सिखाते डायरेक्ट। तो जो हमारा सीखने का सिखाने का तरीका है, पहले हम लोअर नोट जान लें, लोअर से शुरुआत करें, मतलब नीचे सीढ़ी से शुरुआत करें, पा धा नी सा रे गा मा पा। पहले हम लोअर टू मीडियम जाएंगे, फिर मीडियम सा टू हाई सा जाएंगे, फिर medium Pa टू हाई पा जाएंगे। क्योंकि सारे गामा सीखने में एक आपको जो भी नए बिगनर्स होंगे उनको एक तकलीफ आएगी, जब वो जब माँ से पा में जाएंगे काफ़ी टाइम उनका वहाँ वेस्ट हो जाएगा। और जब आपने पा धा नी सा रे गा मा पा प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी, तो सिर्फ आवाज़ बदलनी है, नोट्स तो वही रहेंगे, सिर्फ आपने आवाज़ बदलनी है, खाली आवाज़ बदलनी है। तो हम जितना भी प्रैक्टिस करेंगे हम लोअर टू मीडियम नोट करेंगे, बाद में सिर्फ हमें खाली अपनी ब्रेथ की मतलब फूक की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तो आपके लिए बड़ा आसान हो जाएगा। और फोकस ये कीजिए, आप प्रैक्टिस खूब कीजिए, क्लास से कुछ नहीं होता, क्लास से सिर्फ एक गाइड मिलेगी, पर आपको ज़्यादा बार करना है। लोग के सवाल होते हैं कि मेरा पा नहीं आ रहा। अगर आपका दस बार में से पाँच बार पा आ रहा है, इसका मतलब आपका आने लगा है, तो आप ठीक कर रहे हो। अब उसको ज़्यादा प्रैक्टिस करके आप दस बार में दस अचीव कर लोगे। अगर आपका पा आ ही नहीं रहा है तब तो मैं बता सकता हूँ कि आपकी यहाँ पर या तो लीक होगा या आपकी फूक सही नहीं होगी। पर आपका अगर पाँच बार भी आ रहा है तो आने का मतलब ठीक कर रहे हो, अब वो अपनी गलतियों को ढूंढिए। अगर आएगा ही नहीं तब तो कुछ बताया जा सकता है, पर अगर आपको कुछ भी आ गया है, पा आने लगा है, तो आप मतलब उसको ज़्यादा प्रैक्टिस करके उसको आप परफेक्ट कर लो, ठीक है। आज का जो टॉपिक है, हम नी धा पा के बाद कैसे इनको कंबाइन करना है और खूब इसकी प्रैक्टिस करेंगे तब कंबाइन कर पाएंगे। फिर आपको एक मध्यम पा भी मैं बताऊंगा, उसको आपको लॉन्ग नोट्स करने हैं, तो आप प्रैक्टिस करके करेंगे। पहले तो आपने लॉन्ग नोट्स कर लिए, सा बहुत कर लिया, फिर पा लोअर कर लिया, उसके बाद आपने क्या करना है, पा धा नी सा रे गा मा मा गा रे सा नी धा पा, कम से कम सौ बार कीजिए इसको। और भागिएगा मत, लोग ऐसे करने लग जाते हैं, ऐसे नहीं, बिल्कुल आराम से।
आप ये खूब कीजिए। जब आपको लगेगा हाँ से अच्छा होने लगा है तो एक मध्यम पा सीखना है हमने। हमने ये सब बंद करने हैं और पहली वाली उंगली खोल देना, ये मध्यम पा हो जाएगा। हम ऐसे भी अचीव कर सकते हैं इसको। देखिए इसमें लोअर भी निकलेगा, इसमें पतला भी निकलेगा, पर आपको यहाँ आवाज़ भी चेंज करनी पड़ेगी। तो अभी बिगनर के लिए वो थोड़ा प्रॉब्लम होगा, तो हम ऐसे भी करके वो अचीव कर सकते हैं मध्यम पा। तो उसको आपने खूब लॉन्ग नोट करना है, पाँच छः दिन और लंबा लंबा अभ्यास कीजिए इसका। ये मध्यम पा का अलग से आप रियाज करेंगे, आपको ये प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। ये अलग से आपका रियाज हो गया। बाकी आपने पा टू मा ये प्रैक्टिस करनी खूब। अब इसमें क्या ट्राई करना है, पहले तो एक फूक में माँ तक जाने की कोशिश कीजिए, दूसरी फूक में वापस आने की कोशिश करिए, फिर इतना बजा लीजिए कि पा टू माँ और माँ टू पा एक ही फूक में आने की कोशिश करिए। अजीब हो जाएगा अगर आप ढंग से करेंगे। लास्ट वाले नोट को जितना लंबा कर सकें उतना लंबा करने की कोशिश कीजिए, तो ये इजी टॉपिक हो जाएगा आपसे। और मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको एक्सरसाइज नहीं देता हूँ, क्योंकि देखो एक चीज़ में परफेक्ट हो जाओगे, परफेक्ट तो बहुत प्रैक्टिस से होगा, पर इतनी आप चीज़ कर लो तो आप आराम से इस चीज़ को फ्लूट में पहले तीन महीने वाले स्लो होंगे, क्योंकि सब कुछ नया है, बांसुरी भी हिलेगी, फूक की आवाज़ भी ज़्यादा आएगी और आपके कभी फिंगर सही जगह नहीं हो, इसलिए स्लो स्टार्ट कीजिए। तीन महीने ही सोचिए कि मुझे बड़ा हल्के कछुए से भी हल्का चलना है, आराम से चलूँगा पर बेसिक सही कर लूँगा अपने। उसके बाद आपकी स्पीड तेज़ भी हो जाएगी। तो ज़्यादा एक्सरसाइज देने का मतलब ये है कि आप फिर क्या कहते हैं कंफ्यूज हो जाओगे, थोड़ा ये करेंगे थोड़ा वो करेंगे। आप पहले वाली प्रैक्टिस भी चालू रखिए और इसको ये वाली प्रैक्टिस को इसमें कंबाइन कर लीजिए, पा धा नी सा रे गा मा, और जो मध्यम पा मैंने बजाया वो आप सेपरेटली लॉन्ग नोट्स में प्रैक्टिस करोगे। और लोगों के बहुत से सवाल ये भी हैं कि इतना कि सर प्रैक्टिस करते तो हैं पर एकदम रिजल्ट नहीं मिलता, तो ये कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए, एकदम रिजल्ट मिलेगा भी नहीं। तभी मैं सात सात दिन आपको कह रहा हूँ, सात दिन भी मैं आपको सिर्फ एक, एक आसान टारगेट है सात दिन का, वरना तो हम ज़्यादा करते हैं, लॉन्ग नोट्स तो हम बहुत ज़्यादा करते हैं। अगर आप कहीं गुरुकुल में जाएंगे तो आपको एक एक घंटा तो खाली लॉन्ग नोट्स ही करेंगे, सा का रियाज करेंगे ना। तो हम हॉबी के लिए कर रहे हैं तो हमने उस हिसाब से अपने को क्या कहते हैं अपना टाइम बांटना है। आधा घंटा कर रहे हैं तो आधे घंटे के हिसाब से करना है। एक दिन आप जाके सौ, एक कुछ लोग होते हैं सर मैंने तीन घंटा बजाया, बिगनर होते हैं, नहीं कोई फ़ायदा ही नहीं है। आप पहले अपना हल्के हल्के एक रूटीन बनाओ कि आधा घंटा मैं एक महीने दो महीने मेंटेन करके दिखाता हूँ, फिर मैं डेढ़ घंटे एक घंटे में जाऊँगा, फिर मैं बढ़ाऊँगा। अभी से आप अपना टारगेट इतना ज़्यादा सेट मत कीजिए कि आप उसको निभा नहीं पाए। तो ये एक्सरसाइज कीजिए, प्रीवियस वाली भी चलती रहेगी, ये एक्सरसाइज में ज़्यादा फोकस होगा। तो हम क्या कहें पीछे वाले कनेक्टेड रहेंगे, ऐसा नहीं कि हम भाग रहे हैं, भागना नहीं है अभी। इसलिए ये जो लेसन हैं बिल्कुल बिगनर्स के लिए हैं, और उसको आप ध्यानपूर्वक करें, जल्दीबाजी मत कीजिए, जल्दीबाजी करने से आप और लेट हो जाएंगे। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आगे की और मैं ऐसी वीडियोस लाऊंगा, तो बेस्ट विशेस, आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। चलिए, धन्यवाद।